नमस्तिस रिखाल सबको, दिस इस सहाल गौरियर, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं M.U.O.E.T. के बार में, तो M.U.O.E.T. आपका मनिपाल का इंटरेंस टेस्ट होता है, तो यार उसके बार में पूरा प्रॉपर डिस्कस करेंगे, क्योंकि इस बाल जो उसका पैटन है, वो पूरा चेंज कर दिया गया है, जो आपके स्लोट्स वगएर है, वो कैसे बुक होएंगे, एक्जाम का पैटन कैसा रहने वाला है, और आपको यार क्या रैंक वगएर लानी पड़ेगी, कितने मार्क स्कोर करने पड़ेंगे, जिससे आपको CSC, IT या फिर टॉप की जो तीन जा ब्रांचिस है, वो आपको मिल सके, तो वो सारी चीज़े हम कवर करेंगे इस वीडियो में, वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन्होंने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, जल्दी से जल्दी वो लालक ल तो जल्दी से जल्दी हमारी 5000 की फैमिली पूरी हो जाएगी, तो याँ स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को जादा देर नहीं लगाएंगे, छोटी सी वीडियो होने वाली है, सबसे पहले हम पूराने पैटन को देख लेते हैं, जादा उस पर डिसकस नहीं करूं, आपस ब चीज फीड यहां पर में चीज होती थी, आपको स्पीड नहीं होएगी अगर आपके पास, तो आप यह सारे कोशन सब्सक्राइब नहीं कर पाऊगे, और आपका जो होते हैं, टोटल मार्स होते थे 800, और यहां पर आपकी जो मार्किंग स्कीम चलती थी, वह चलती थी, प् सब्सक्राइब करेंगे, यहां पर आपके पस क्या टाइमिंग सब्सक्राइब यहां पर एक सो बीस मिनिट में आपको 60 कोशन करने हैं, तो यह आपके लिए यहां पर थोड़ा बहुत इजी हो जाएगा, बट अगर मैं बात तो इफिकल्टी लेवल की, तो यहां पर आपक यहां पर आपको जाफी जादा कोश्चन आपको मीडियम लेवल के देखने को मिल सकते हैं, तो आपको थोड़े गौँत यार अच्छे से कोश्चन्स वगएरे प्रेक्टेस करने हैं, फ्रॉर्मलास वगएरे पे प्रॉपर ग्रेप बनाने हैं, थोड़े अच्छे लेवल जितने भी यह यहां पे रहेगी आपकी प्लस फोर माइनस वन और जितने भी आपके नुमेरिकल आंसर है मतलब 15 कोश्चन्स के लिए आपकी रहेगी प्लस फोर और जीरो मतलब अगर आपका गलत होता है तो आपके कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी अब यहां पे हमे प्लस फोर और जीरो का मार्किंग स्कीम है तो कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं हो जाएंगे उतना जादा बैनेफिट आप लोग के लिए होगा तर यह तो होगी आपके पैटन की बात मतलब पैटन कैसा इस बाद होने वाला है आपको अच्छे से आईडिया लग गया हो आप लोग टेस्स दे सकते हैं तो यार काफी बच्चे कन्फ्यूज है फेस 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 टू में तो उसको मैं आपको अच्छे से समझा देता हूं अब यहां पर हम क्लियर कर लेते हैं आपका फेस वन और फेस टू ठीक है यह सेम डाटा आपको इनकी वेबसाइट मिल अर्थी तो यार मैं आपको प्रॉपर्ली समझा आता हूं क्या तीज है तो यार आपको फेस वन के लिए रजिस्टर करना है 31st मार्च तक जिसके लिए सर्फ और सर्फ छे साथ दिन रहे हैं तो अगर आपने रजिस्टर नहीं किया और आप फॉर्स टैम देना चाहते हो त तो यह आपका slot booking time रहेगा कि आपको यार time choose करने किस time frame में आप exam देना चाहोगे उसके बाद यार जो आपके first exam की dates रहेंगी वो है 16th of April से लेके 20th of April तक तो आपको यार यह exam जैसी आप book करोगे उसके चारपार दिन बाद आपका exam हो जाएगा और यह रहने वाला है आपका बुक कर देते हो phase 2 को भी ठीक है तो आपका first attempt तो यहां हो गया इसके बाद आप दुबारा exam दे सकते हो second attempt में ठीक है तो यह आपका हो गया इस तर से second attempt लेकिन अगर आप first attempt नहीं देते हो तो फिर आपके पास application date अगरा बढ़ने के लिए time रहेगा जो है first अपरेंस से लेक ठीक है और जो बच्चे आप यहां पर नहीं दे रहे हैं वो दुबारा exam नहीं दे सकते हैं वो सिर्फ एक ही बार exam दे सकते हैं जो उनका यह first attempt रहेगा उसके बाद जो है आपकी dates रहेंगी slot booking की वह यह timing है 3rd June से लेके 10 बजे उसके बाद 6th of June 5 बजे तक आप लोग अपनी slot booking वगएरा कर सकते हो और फिर जो आपकी exam date रहेगी वो रहेगी June 9 से लेके June 15 तक तो आप लोग को clear हो गया होगा यह सारा phase 1 और phase 2 का क्या fund है ठीक है और यह एक चीज़ clear कर देता हूं जितने भी student first attempt देंगे वो यार बहुत ध्यान से अपनी city वगएरा चूज करना जो तो आपको यह चीज़ बहुत ध्यान से फिल करनी है और यार मैं सबको बोलूँगा कि आप दो बार अगर यार आप चाहते हो admission लेना तो आप दो बार दे जो इस exam को अभी भी fill कर दो और second attempt के लिए apply कर दो ऐसा मत सोचो यार अगर अगर आप यह एक्जाम दोगे तो इसलि यार फिल आउट कर सकते हो तो अब बात कर लेते हैं हमें किस पर्टिकुलर रैंक पे CS IT, CC और ECE जैसे ब्रांच जो आपकी टॉप ब्रांचे होती है वह आपको मेन कैंपस में मिल जाएगी तो आपकी कट-off लिखे हुए है इसके बाद यार जो मैंने यहां पर लिखा पहले स्टें होते दें कितने सही होने पड़ते थे जब आपको CS, to almost one 45 प्लस आपको question सही करनने पड़ते थे 200 में से जो आपको मार्क्स कितने बनते हैं almost 580 के असपास आपके मार्क्स बनते हैं यहां पे तो आप safe zone में रहोगे ठीक है CEC आपको पक्का मिल ही जाएगी अगर आपको 135 प्लस आपके score रहते हैं मतलब 135 से ज्यादा आपके question सही रहते हैं तो 540 के असपास आपके मार्क्स बनेंगे तो 540 से लेखे मतलब 520 से 540 के बीच में अगर आपके मार्क्स रहेंगे तो आपको IT मिल जाएगी इसके बाद यहां पे अगर मैं बोलू CC की अगर हम बात करें आप आपके तो आल्मोस 500 ठीक है या फिर 490 यहां पे इतने मार्क्स रहेंगे तो आपको CC मिल जाएगी और यहां पे आजाते हैं आपका 470-480 के असपास आपको EC मिल जाएगी तो यह आपके में कैम्पस की बात है इतना आपको score करना पड़ता था पहले साल था या 2020 था लेकिन अगर हम मैं बात करूं यार CAC, IT, ECC और ECC आउट ओफ 240 मार्क्स आपको कितना score करना पड़ेगा तो मेरे हिसाब से यार सिर्फ मेरा point of view है जो मेरे को लगता है कि आपकी cut-off जाएगी तो यहां पे आपके 170 के असपास मार्क्स आएगे 170-180 के असपास तो आपको CAC मिल जाएगी यहां पे अगर आपके 160-170 के आसपास मार्क्स आएगे तो आपको IT मिल जाएगी यहां पे आपका 145 या 150 से लेके 160 तक अगर आएगे तो CC मिल जाएगी और यहां पे आपका रहेगा 135-145 के आसपास तो यह cut-off रह सकती है यह मेरा point of view है मैं पक्का नहीं ब तो यहां इन cut-off को आप target लेके चल सकते हो अगर आप इन cut-off को target लेके चलोगे तो आपको एक idea रहेगा कौन सी ब्रांच आपको मिल सकती है तो यहां आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था मैंने आपको सारी चीज़े बता दी है क्या cut-off अगेर आपको लानी पड़ेगी क्या आपका exam pattern रहने वाले phase 1 phase 2 clear कर दिया आप लोग को तो यहां तक वीडियो देख लिया एक like का बटन जरूर दबातना और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब का बटन दबाके जाना 5000 की family जल्द से जल्द पूरी करनी है और अगर आपको कु करते हैं मिलते हैं ऐसी किसी बड़ी ऐसी नेक्स्ट वीडियो में टाटा सी यू बाबाई